ये कहानी एक सुनसान भयानक गाव के बारे में है, जिसे लोगों ने भूतों का शापित गाव नाम दे रखा है। कहते हैं कि इस गाव में जो भी गया, वह कभी वापस नहीं लोटा। यह गाव इतना डरावना है कि लोग इसके पास जाने से भी डरते हैं। रात होते ही गाव में एक गहरा अंधेरा चा जाता है, थंडी हवाई चलने लगती हैं और वहां से अजीब अजीब आवाजे सुनाई देती हैं। कहानी की शुरुवात होती है एक पत्रकार से जो अपने दोस्तों के साथ इस रहस्यमई गाव के बारे में जानने का फैसला करता है। उसने सुना था कि एक रात गाव के सभी लोग अचानक से गायब हो गए थे, कोई नहीं जानता कि उस रात वहां क्या हुआ था, लेकिन इस बात के चर्चे हैं कि इस गाव में एक प्रेटनी का आतंत है। कहते हैं कि ये प्रेटनी उस इनसान से बदला लेना चाहती है, जिसने उसके साथ धोखा किया था। इसलिए जो भी इस गाव में आता है, वह उसकी नजरों में आ जाता है और फिर वह उसे नहीं छोड़ती। पत्रकार और उसके दोस्त गाव में प्रवेश करते हैं। गाव में कदम रखते ही उन्हें चारों तरफ अजीब सी घटनाएं महसूस होती है। हर तरफ भयानक सननाटा है और हवा इतनी ठंडी है कि उनकी रूह कामप जाती है। जैसे ही वे गाव के अंदर जाते हैं, दरवाजे अपने आप बंध होने लगते हैं, खिडकियों से भूतिया परचाईया जलकने लगती हैं और अजीब अजीब आवाजे सुनाई देने लगती हैं। इन घटनाओं से पत्रकार और उसके दोस्त बुरी तरहे डर जाते हैं। दोस्तों के मन में डर बढ़ता जाता है, लेकिन फिर भी वे इस रहस्य को सुलजाने का फैसला करते हैं। अंत में पत्रकार का सामना उस प्रेटनी से होता है। प्रेटनी बेहद खौफनाक दिखती है, उसकी आँखों में बगले की आग है। पत्रकार अपनी जान बचाने के लिए दोड़ता है, लेकिन उसे एहसास होता है कि वह इस श्राप से कभी भी छुटकारा नहीं पा सकता। वह उसी भयानक जंगल में फसकर रह जाता है। कहानी यहीं पर खत्म होती है, लेकिन इस गाव का रहस्य अनसुलजा ही रह जाता है। यह कहानी एक मनोरंजक कलपना है, जिसका मकसद केवल दरावनी कथा सुनाना है और किसी की धार्मिक या सांस्कृतिक भावनाओं को ठेस पहुचाना नहीं है।